एक जगह मेरे बयान से फसाद हुआ हो तो बताओ कि भारत में दस करोड़ घुसपैठिए रोहिंग्या बांग्लादेशी मुसलमान रह रहा है, तो ये भारत सराय बन गया कि वो अधिकारी पूरे जिले को चलाता हो, दिन छिपते ही शराब और मुर्गा खा के मस्त हो जाता हो।
हम्म।
मैं कितने बलात्कार गाजियाबाद में हुए, गैंगरेप हुए, उनको बचाने का काम किया गया मोटी रिश्वत लेकर के। हिंदुस्तान का मुसलमान 99.99% पहले हिंदू था।
नमस्कार, मैं हूं सीमाब नकवी और आप देख रहे हैं Bharat Samachar. हमारे साथ Nand Kishor Gurjar जी मौजूद हैं, भारतीय जनता पार्टी से एमएलए हैं और इनके बयान बड़े चर्चा में हमेशा बने रहते हैं। तमाम मुद्दे हैं जिस पर आज हम उनसे बात करेंगे और चर्चा करेंगे और जानेंगे कि वो क्या सोचते हैं और उनके जो बयानात आते हैं वो किस मकसद के तहत आते हैं। बात करते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर Bharat Samachar पे।
जी, thank you, thank you.
आ, सर, आपके जो बयानात आते हैं वो बड़े चर्चा का विषय बने रहते हैं। क्या वजह है कि आपके बयानों को इतनी हाइप मिलती है हमेशा? कभी कुछ बोलते हैं आप, कभी जो भी बयान देते हैं वो चर्चा का विषय बना रहता है।
अब ये तो मीडिया ही समझे कि वो इस तरह से हाइप देते हैं, लेकिन मैं जो सही है सही कहने का साहस रखता हूँ और उस बात को कहता हूँ। उसमें कई बार मेरे अपने लोग भी नाराज़ हो जाते हैं, तो इसलिए हो सकता है कि कहीं ना कहीं उसका भी इफेक्ट रहता होगा।
हम्म। तो पूरा ठीकरा मीडिया पे फोड़ दिया आपने।
नहीं, मीडिया पे नहीं फोड़ा, मैंने कहा मैं सही को सही कहता हूँ।
हाँ। हम्म।
जो सही है वो बोलने के कारण, ऐसा ना, सही बोलने का भी तो बड़ा दुष्परिणाम है ना, सही कोई सुनना नहीं चाहता, तो उसको लोग कई बार विवादित बयान बोल देते हैं, कई बार कुछ बोल देते हैं, तो अलग बात।
हाँ। हाँ। फसाद हो जाता है आपके बयानों से।
नहीं, फसाद आज तक नहीं हुआ। हमारे बयान के बाद शांति जरूर हो जाती है, एकदम ऐसी शांति सन्नाटा होता है कि आपने एक जगह मेरे बयान से फसाद हुआ हो तो बताओ।
शांति जरूर हो जाती है। अच्छा, आ, लेकिन आपको ये कहा जाता है कि आप बड़े फायर ब्रांड नेता हैं और आपके बयानों से ऐसा लगता है कि फसाद हो जाएगा।
नहीं, अब वो मुझे लगता है कि जो शांति है वो शक्ति से ही आती है, तो इसलिए उस दृष्टि से कई बार लोगों को ये लगता होगा, लेकिन ओवरऑल हमारा कोई भी बयान किसी के खिलाफ नहीं होता है, वो राष्ट्रहित में होता है, जनहित में होता है।
हम्म।
वो जो वहाँ की सिचुएशन है उस टाइम की और उस टाइम क्या हमें डिसीजन लेना है, तो एक भी बयान आप हमारा ऐसा पकड़ नहीं सकते कि कहीं वो मतलब किसी गलत दिशा में हो या किसी को हर्ट करने वाला हो। जो सही है वो बोलते हैं।
स्वामी यति नरसिंहानंद, उनका एक बयान उन्होंने दिया, उसके बाद वो बहुत उसमें हंगामा बचा, पूरे देश में प्रदर्शन हुए और कई जगहों पे लोगों ने गिरफ्तारी की मांग की और कई संगठन तो यहाँ तक कि उनको वाजिबुल कत्ल भी करार दिया उन्होंने कि इनको कत्ल भी कर दिया जाए, कई बाहर के संगठन रहे, इस तरह की चर्चाएं आई। आपने उनका समर्थन किया, किस बात का समर्थन किया था आपने?
देखिए, मैंने पूरा देश आपका चैनल को सुनता है, तो ये बात क्लियर होनी चाहिए।
जी।
मैंने महाराज के बयान का समर्थन बिल्कुल नहीं किया।
जी।
ये जो लोग कह रहे हो गलत है।
हम्म।
जो महाराज ने बयान दिया उस पर एफआईआर हुई, गवर्नमेंट ने एफआईआर की, एफआईआर के बाद उन्हें अरेस्ट किया गया।
जी।
और मेरा जो समर्थन था वो मंदिर का समर्थन है।
जी।
महाराज जी ने जो बयान दिया वो महाराज जी का बयान है। मैंने कहीं एक भी, आप अगर आपके पास कोई रिकॉर्डिंग हो, कहीं उस बयान का समर्थन नहीं किया है।
हम्म।
उस पर एफआईआर होगी तो मैटर अलग हो गया।
हम्म।
मेरा कहना था जो डासना जो मंदिर है माँ भगवती का, और वो इतना प्राचीन है कि भगवान परशुराम जी ने साधना की और पांडवों ने भी साधना की और माँ ने वरदान दिया, और बहुत अद्भुत माँ का वहाँ जो विग्रह है वो स्वरूप देखेंगे, और महादेव का भी बहुत प्राचीन वहाँ शिवलिंग है।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ मंदिर पे जो हमला किया गया, मैं उस बात के खिलाफ था कि मंदिर पर हमला पूरे सनातन धर्म की आस्था पे हमला है। जो बयान दिया था उसके लिए लोकतंत्र है भारत में। भारत को सीरिया, अफगानिस्तान या ईरान इराक नहीं है, या बांग्लादेश नहीं है, या पाकिस्तान नहीं है कि कोई भी बच्चों के स्कूल में बम फेंक देगा, बच्चे वहाँ मार दिए जाएंगे, कोई पूछने वाला नहीं है।
हम्म। ठीक बात है, ठीक है।
तो ये देश लोकतंत्र से चलता है और ये बहुत मजबूत लोकतंत्र है। तो अगर किसी को लगता है कि पुलिस महाराज के खिलाफ कोई कार्रवाई हम कराना चाहते हैं, तो वह तमाम डीएम से लेकर के कमिश्नर और ऊपर तक माननीय मुख्यमंत्री तक और माननीय प्रधानमंत्री तक तमाम प्लेटफॉर्म्स हैं, तमाम जगह आदमी जा सकता था कि मैं संतुष्ट नहीं हूँ। लेकिन आप मंदिर पे जा कर के सर तन से जुदा, और हमारे कार्यकर्ता डॉक्टर बी एस तोमर की हत्या की गई थी कुछ जिहादियों के द्वारा, वही पीपल के नीचे इकट्ठा होकर उनके खिलाफ भी, वहाँ हिंदू देवी देवताओं के खिलाफ भी, और तर, सर तन से जुदा के नारे आपने उस वीडियो में सुने होंगे, और पत्थर मंदिर पे फेंके गए।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो हमारा कहना था कि
गुस्ताखे नबी की एक सजा, सरतन से जुदा, सरतन से जुदा,
हाँ, ये, ये नारा वो दिया गया।
हाँ।
तो अब ये सजा, ये तो जो सरिया जो बोलते हैं, ये उसके तहत उन लोगों ने बोल दिया।
हम्म।
उन्हें ये पता नहीं है कि भारत में कानून का राज है, सजा का, कानून के तहत न्यायालय तय करेगा, या तत्काल कोई कहीं बवाल कर रहा है तो उसको माननीय योगी जी की सरकार में तत्काल भी यमराज से मिलने का मौका मिल जाता है कई बार।
हम्म। तो सरतन से जुदा जो हुआ था डॉक्टर साहब, उनकी क्या खता थी, उन्होंने क्या गलती की थी?
नहीं, डॉक्टर साहब की कोई गलती नहीं थी कि वो भाजपा के मंडल अध्यक्ष थे, उन्होंने कभी कोई ऐसा शब्द नहीं बोला और वो बहुत लोकप्रिय थे।
हम्म। हम्म।
उनको केवल इसलिए कि bjp की बात करता है, हम वहाँ सारा का सारा मुस्लिम डासना में नाइन्टी फाइव परसेंट मुस्लिम है, तो वहाँ जो इस तरह के जो जिहादी जो कट्टरपंथी सोच के लोग हैं, उन लोगों को ये लगता था कि ये भाजपा का बड़ मजबूत रीढ़ है और भाजपा इसके कारण जीतती है, केवल इतना दोष था उनका।
हम्म। हम्म।
अब मैं कह रहा हूँ ना कि मंदिर के ऊपर हमला का मतलब क्या, पूरे सनातन पे हमला है।
हम्म।
तो सनातन पे अगर हमला, आप मंदिर पे हमला कर रहे हैं, किसी व्यक्ति की अगर कोई बात है उसको लेकर के, आपके पास शासन प्रशासन के तमाम चैनल थे,
हम्म।
हम्म।
तो उसको तो बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। ऐसे लोगों की सात पुश्ते याद करें, ये हम तय करना चाहते थे, लेकिन अधिकारियों ने पंचायत नहीं होने दी।
हम्म।
उल्टा जो मंदिर की मान्यताओं को मानने वाले जो माँ काली के और महादेव के भक्त हैं, उन्हीं पर लाठीचार्ज।
यही बात तो आप पे भी लागू होती है ना कि आप पंचायत क्यों कर रहे हैं, आप एफआईआर करवाइए जो लोग इस तरह के हैं।
नहीं, पंचायत ही तो लोकतंत्र में रास्ता है। पंचायत तो हमारी पुरातन है, आज से थोड़ी है।
हम्म।
पंचायत में वहाँ जो सनातन धर्म के लोग थे, हिंदू संत थे या हिंदू समाज के लोग थे, संगठन थे, उन्होंने कॉल की थी और शांतिपूर्ण कॉल की थी।
जी।
पुलिस को एक भी किसी ने धक्का तक नहीं मारा। उसके उसके बावजूद पुलिस ने लाठीचार्ज किया।
परमिशन ली थी आप लोगों ने?
एक पत्रकार को बहुत सीनियर, उनका नाम था सरिता तिवारी, उनको भी पैर में चोट आई, हाथ में पूरा पिटाई पुलिस ने कर दी।
हम्म।
ऐसी बर्बरता जो कभी अंग्रेज भी नहीं करते थे, और लोगों को मारा बिना कारण। लोग शांति से वहां जाना चाहते थे और वहां एक अधिकारी बैठ करके पूरे जिले को जलाना चाहता है।
हम्म।
और पंचायत तब करनी पड़ी जब वहां लोग मिलने गए अनुमति के लिए। अभी कह रहे हैं ना अनुमति ली कि नहीं ली,
वो अधिकारी कमिश्नर की बात आप कर रहे हैं।
हाँ आप सब जानते ही हैं। तो वहां अनुमति लेने के लिए गए डीएम के यहाँ।
हाँ।
डीएम गाजियाबाद ने लोगों को समझाया कि तनाव होगा, पंचायत करना ठीक नहीं है, टकराव होगा।
हम्म।
तो उन लोगों ने उनकी बात को मान लिया कि हम अधिक मतलब सख्त कार्रवाई कराएंगे, जिसने जिसका जो दोष है उसको सजा मिलेगी, कोई बचेगा नहीं।
जी। हम्म।
उसके बाद उन्होंने कॉल को जो है वापस ले लिया कि ठीक है, हमें भरोसा है।
हाँ, ठीक बात है।
वो जैसे ही ऑफिस से निकलते हैं तो कमिश्नर को लगा कि मैं तो कमिश्नरेट हूँ, मैं तो वायसराय हूँ, मेरे मतलब आदेश के बाद जो ये कॉल वापस डीएम के कहने से कैसे हुई?
हाँ। हाँ। हम्म।
तो मतलब एक अधिकारी को उनको डीएम साहब को धन्यवाद करने के बजाय, जिलाधिकारी को धन्यवाद करने के बजाय कि आपने एक बड़ा टकराव टाल दिया, उन लोगों को निकलते ही आठ लोगों पर मुकदमा लिख दिया।
हम्म।
दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी का जो पूर्व विधायक जो इस बवाल में था और जो अन्य लोग जो उकसा रहे थे Twitter पे, उन लोगों के साथ कोई कार्रवाई नहीं। वहां फिर पंचायत एक तरफ तो आठ लोग डीएम के यहाँ गए, अब लोग डीएम के यहाँ ना जाएंगे तो कहाँ जाएंगे?
हाँ।
तो वहां से निकलते मुकदमा दर्ज होता है। दूसरी तरफ कमिश्नर द्वारा कुछ मुस्लिम समाज के लोग, कुछ सपा के लोगों को वहां बैठा करके एक मीटिंग कराई जाती है और मीटिंग में ज्ञापन लेने के लिए एक अधिकारी को भेजता अपने को। तो जहां आठ लोग थे वो तो बीएनएस की धारा एक सौ तिरसठ का उल्लंघन है, लेकिन जहां सैकड़ों लोग थे, साइन किए, इकट्ठे हुए, उन पर मुकदमा नहीं लगेगा।
हम्म।
तो ये जो दोहरा मापदंड था, इससे हिंदू समाज में आक्रोश हुआ और इस लेवल का आक्रोश था कि बारह राज्यों के लोग वहां पहुंचे हैं
हम्म, पंचायत में शामिल।
पंचायत में।
हम्म।
और पंचायत में जब इन्होंने पूरा वहां फोर्स लगा करके और लाठी चार्ज कर दिया, पत्रकारों को पीटा, महिलाओं को, बच्चे जो स्कूल गए उनको पीटा।
हम्म।
और वीडियो आपने देखे होंगे, महात्माओं के लिए वहां का एक अधिकारी जो इंस्पेक्टर है वेव सिटी, वो गालियां दे रहा है बुरी बुरी। खुद कमिश्नर ने स्पीकर ऑन पे एक संघ के अधिकारी को, मैंने खुद सुना है, उनको ऐसी भद्दी गालियां दी जिनको बोला नहीं जा सकता।
हम्म।
तो एक अधिकारी वो किस मानसिकता का है कि जिले को जलाना चाहता है? अगर वहां मैं नहीं जाता पंचायत में, उनका कहना है कि जी मेरे कारण डिस्टरबेंस हुआ है,
हाँ, यही ये बात आती है कि Nand Kishor Gurjar जिले को जलाना चाहते हैं।
तो जिले को जलाना चाहता हूं, तो मैंने जाकर के वहां मीटिंग करके उस भीड़ को रास्ता दिया, उच्च अधिकारियों से बात की और माननीय योगी जी के यहाँ से जो मैसेज आया वो लोगों को बताया कि महाराज जी ने कहा है कि कोई भी कितना ताकतवर हो, अपराधी बचेगा नहीं, जिसने मंदिर पर पथराव किया है वो एक भी नहीं बचेगा। पूरी मैं अलग से जांच करा रहा हूं और जितनी भी मांगे हैं हमारी कि भारत में 10 करोड़ घुसपैठिए रोहिंग्या बांग्लादेशी मुसलमान रह रहा है, जो कांग्रेस ने वोट के लिए, मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूं, कांग्रेस ने सिर्फ वोट के लिए हिंदुस्तान में पहले से इतनी पॉपुलेशन थी, 10 करोड़ लोगों को यहाँ उनके राशन कार्ड बनवाए, आधार कार्ड बनवाए और पूरी दिल्ली को घेर लिया है, बंगला, बंगाल और पूरे देश में जगह जगह 10 करोड़ लोग घुसे हुए हैं।
हम्म।
दो विधायक, मैं इसलिए कह रहा हूं, मेरे यहाँ पकड़े गए थे बांग्लादेशी रोहिंग्या लोनी में, मैं वहाँ अभियान चलाता रहता हूँ।
हम्म।
तो जब पुलिस ने पकड़े, पहले तो पुलिस बोलती थी कोई है नहीं, फिर 5 लोग पकड़े गए, उनमें से उन लोगों ने, उनके पास आधार कार्ड दिल्ली का, वोटर कार्ड दिल्ली का, राशन कार्ड दिल्ली का, तो उनके पास ये सारे मिले।
हम्म।
जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमें दिल्ली के 2 विधायक आम आदमी पार्टी के, वो ट्रेन के माध्यम से बंगाल के रास्ते दिल्ली में लाया गया।
हम्म।
जब दिल्ली में जगह नहीं बची, वहाँ के जितने भी पार्क हैं निगम के या दूसरे, उनमें भी झोपड़ियाँ डाल करके वोट के लिए नाले जितने भी है सब पे कब्जा करा दिया गया है। और जब वहाँ जगह नहीं बची तो जो गाजियाबाद, जो दिल्ली से बिल्कुल सटा हुआ इलाका है, फरीदाबाद, साहिबाबाद, इस पूरे एरिया में तमाम झोपड़ियाँ डाल दी। मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ एक बड़ी बात कह रहा हूँ और ये इंटेलिजेंस के लिए बहुत बड़ा चुनौती भी है। मेरे यहाँ कल कहें अधिकारी, कल मैं 1000 घुसपैठिए पकड़वा दूंगा कल लोनी में अपने आप, और ना पकड़वाऊं तो राजनीति छोड़ दूंगा।
हम्म।
अधिकारी केवल लूट करना चाहता है प्रदेश में, केवल 24 घंटे लूट के तरफ ध्यान है। देश की सुरक्षा का क्या होगा, जो लगातार घुसपैठिए आ रहे हैं उनका क्या होगा, अपराध में जो हो रहा है, दुराचार हो रहे हैं, या जो इस तरह की घटना जो मंदिर पे करने वाले लोग हैं उनको ये बना करके कि मैं बवाल कराना चाहता हूं। मैंने लोगों को समझाया, मेरे कहने के बाद लोगों ने तुरंत एक हफ्ते का टाइम दिया कि ऐसे लोग गिरफ्तार होने चाहिए। हिंदू कभी हिंसक नहीं रहा। हमने ये कहा था कि हम किसी को कभी छेड़ते नहीं है, ये सनातन धर्म की परंपरा है। लेकिन अगर हमें छेड़ा गया है, माँ भगवती के मंदिर पथरा हुआ है, तो हम छोड़ेंगे भी नहीं। या तो प्रशासन काम करे अपना, नहीं करेगा तो कानून हाथ में लेना पड़ा तो धर्म के लिए उस ईश्वर से बड़ा कोई नहीं है, फिर हम भी चूकेंगे नहीं।
तो धर्म के लिए आप कानून हाथ पे ले लेंगे और दूसरों को नसीहत कर रहे हैं कि कानून के दायरे में रहे, ये कैसे संभव है?
नहीं, अब अधिकारी नहीं सुनेंगे तो क्या करोगे?
जब अधिकारी नहीं तो दूसरे कहाँ कह रहे हैं?
यही बात तो दूसरे लोग भी कह रहे हैं ना, यही कह रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, कह रहे हैं, हैं?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
आप जो बात कह रहे हो कैमरे पे, वही बात तो दूसरे लोग कहेंगे हमारी अधिकारी नहीं सुन रहे इसलिए।
नहीं नहीं नहीं, सुनी कैसे नहीं?
हाँ, तो इस तरह से तो पूरे देश में फसाद मच जाएगा।
सुना गया भाई, सु, सुना गया, पकड़, महाराज को अरेस्ट किया गया तुरंत उसी दिन।
हम्म।
जब पकड़ लिया गया तो उसके बाद क्या है? हमारा कहना अभी तक वो अपराधी जिन्होंने हमला किया गिरफ्तार से बाहर है, उल्टे ये जोड़ दिया गया कि हम दंगा कराना चाहते हैं। तो अगर अधिकारी दोहरा मानदंड करेंगे, केवल वहां बने रहने के लिए लूट करेंगे और जो लखनऊ में उनके आका बैठे हैं उनको वहां से बैग भर के भेजेंगे और नेताओं की इमेज खराब करेंगे।
हाँ, आप पे आरोप था कि दंगा कराना चाहते हैं।
हमने तो ये कहा जो भी दोषी है, कोई भी है, हमने थोड़ी कहा कि महाराज ने ठीक कहा। हम किसी भी धर्म के कोई धर्म गुरु हैं या कोई उनको जो इष्ट है उनके जिनको मानते हैं, हम बिल्कुल खिलाफ हैं किसी पर टिप्पणी करने के। लेकिन अगर ये समझा जाएगा कि हिंदू कमजोर है, लाठी बजाई जाएंगी उन पर, तो फिर कानून हाथ में नहीं लेंगे। फिर अधिकारी क्या खुदा हो गए?
आप लोगों पे आरोप तो ये भी है कि खुद ही मंदिर पे हमला करवाया आप लोगों ने, ये ये भी फीडबैक आया, ऐसा थोड़ा ना है।
वाह, ये ये बहुत ये ये तो बहुत अच्छी बात बताई आपने।
हाँ, आप लोगों ने मंदिर पे हमला करवाया और खाली इस बात के लिए कि ये ये भी चीजें निकल कर सामने आई।
नहीं नहीं, ये तो ये तो बिल्कुल अच्छी बात कही आपने, इसका तो जांच होनी चाहिए।
चर्चाओं का बाजार गर्म है, चर्चा तो। हम्म, बिल्कुल ठीक बात है।
और जो लोग इसमें हैं, हम तो ये कह रहे हैं अगर अपने आप कराया, जिन्होंने हमला किया वो सारे सीसीटीवी में हैं, सबको पता है कौन ट्वीट करके भड़का रहा था, जुबेर से लेकर के जो जो कौन कौन ये जिहादी थे, तो वो सारे पकड़े जाएं।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
और वही बताया ना कि महाराज ने हमला करवाया, हमने करवाया, वो अरेस्ट तो होने चाहिए ना।
हम्म।
जिन्होंने भी कानून हाथ में लेने की कोशिश की उनको गिरफ्तार करें, हम कब मना कर रहे हैं, उनके बयान लें और उसके बाद जो अधिकारी ऐसा बयान दे रहे हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो।
तो आपको लग रहा है कि ये बात अधिकारियों ने फैलाई है?
अधिकारियों को किसी भी तरह से ऊपर गुमराह करके अपनी नौकरी बचानी है।
हम्म।
जो अधिकारी पूरे जिले को चलाता हो, दिन छिपते ही शराब और मुर्गा खा के मस्त हो जाता हो, जो अपने ऑफिस से नहीं निकलता हो, कितनी बड़ी घटना पे कितने बलात्कार गाजियाबाद में हुए हैं, गैंगरेप हुए हैं, उनको बचाने का काम किया गया, मोटी रिश्वत लेकर के जमीनों पर कब्जे हो रहे हैं, घुसपैठिए घुस रहे हैं। मैंने बहुत बड़ी बात कही है, पाकिस्तान को गरीब देश बोलते हैं हम, एक भी व्यक्ति दूसरे देश का जा नहीं सकता, तो ये भारत सराय बन गया क्या?
हम्म।
जो मैं कह रहा हूं कि एक हजार लोग कल पकड़वा दूंगा, ये कम बड़ी बात है।
हम्म।
मेरे साथ चले अधिकारी।
ये दारू मुर्गा कौन करता हुआ वायसराय?
अब वायसराय करता है, कौन करता है तो आप जानते ही हैं, पूरे जिले को पता है।
हम्म।
हालात खराब हैं। और क्या कहा गया कि ईमानदार हैं। अभी एक जमीन के चौदह लाख रुपए डायरेक्ट लिए खुद, पूरे जिले को पता है।
हम्म।
और इस तरह के हालात की, हाँ, और अधिकारी अधिकारी ये कहे हमारे ऊपर कोई एक पैसे का उंगली उठा दे, राजनीति को ठोकर मार देंगे, मुंह नहीं दिखाएंगे।
वायसराय ने।
हम लोग लोगों को भगवान मान के काम करते हैं। छह बजे हम लोग बैठते हैं, एक एक को सुनते हैं, पुलिस से हमारा झंझट होता है। हमारे यहाँ कोई भेदभाव नहीं होता है। मेरे घर पर जो जाता है, कोई भी व्यक्ति हो, किसी धर्म जाति का व्यक्ति हो, हम एक एक व्यक्ति को भगवान मानते हैं, किसी ने वोट दिया नहीं दिया है। लोनी के अंदर सबसे ज्यादा अगर रामराज UTTAR PRADEsh में है तो लोनी में है।
हम्म।
छह लाख आबादी मुस्लिम समाज की है वहां, छह लाख, इतनी आबादी कहीं नहीं है पूरे UTTAR PRADEsh में किसी विधानसभा में।
मुस्लिम समाज वोट करता है आपको?
उसके नहीं, मुस्लिम समाज वोट नहीं करता, नहीं वोट, हम वोट के लिए काम नहीं करते, हम वोट के लिए काम भी नहीं करते।
नहीं करता, बिल्कुल। हम्म।
वोट मिले ना मिले, मेरे घर पे जो आया मैं ये मानता हूं कि ऊपर वाले ने भेजा है, इसकी मदद करना है।
जी ठीक बात है।
तो ये हम सब ये सब नहीं करते। हम हम जो हमारे यहाँ पीड़ित आया है, खासतौर से जो किसी की जमीन कब्जा, वहां भूमाफिया का गढ़ था, लोनी के ऊपर जिला गाजियाबाद मूवी बनी अपराध पे, इतना क्राइम था वहां, गड्ढे गहरे गहरे, बिजली आती नहीं थी, सड़कें नहीं, एक भी स्कूल कॉलेज अस्पताल नहीं।
हम्म।
आज लोनी अन्य जितनी विधानसभा है उनसे बहुत आगे है। सबसे ज्यादा अगर शांति है तो लोनी में है। कभी दंग
नहीं, ये बात तो सुनने में आती है कि लोनी में आपने व्यक्तिगत तौर पर बहुत काम किया है और हर क्षेत्र में काम किया है, चाहे जो जिसका भी इलाका रहा हो, हिंदू रहा हो, मुस्लिम रहा हो, हर जगह आपने बेहतर काम किया है, ये तो सुनने में आता है।
तो हम विकास के लिए नहीं, हम उनके खिलाफ है। देखिए, हम ये मानते हैं कि हिंदुस्तान का जो मुसलमान है, बिल्कुल जो हमारी इमेज लोग बताते हैं, आपके चैनल के माध्यम से कह रहे हैं, हिंदुस्तान का मुसलमान 99.99% पहले हिंदू था।
हम्म। हम्म।
उसके बाद यहाँ जो कुछ लोग मुगल आए, उनसे हमारे लोगों ने पैसे के लालच में, धन के लालच में, अपने भाइयों को मारने के लालच में जो राजा थे उन्होंने मिलकर के हमला किया।
हम्म।
वो उन्होंने अपनी बेटियों की इज्जत बचाने के लिए, अपना सामान घर बचाने के लिए उन्होंने इस्लाम को बेचारा मजबूरी में, मेरे खुद गुजर समाज के लोग भारी संख्या में मुस्लिम हैं, खासतौर से लखनऊ से लेकर अमेठी तक और, अ, फैजाबाद के चारों तरफ जो मुस्लिम गुजर हैं वो उसी टाइम के कन्वर्ट हैं, वो गोत्र हमारे एक हैं। इसी तरह से राजपूत समाज के जहाँ पे पंचायत हुई, साठा चौरासी इलाका बोलते हैं, वो महाराणा प्रताप जी की आज भी मूर्ति लगी है उनके यहाँ, मुसलमानों के यहाँ, वो भगवान राम की मूर्ति लगा रखी है मुसलमानों ने, वो सारे, अ, राजपूत हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमारा उनसे नहीं है।
नहीं, बैर वही वही बात है ना।
जो, जो, जो मुस्लिम बाहर से आया है, जो कट्टरपंथी है, जो जिनकी विचारधारा, जिनको आईएसआई से पैसा आ रहा है, इनमें हमारे लोकल जो मुसलमान हैं उनमें भी कुछ बीमारी घुसी है, उनमें भी कुछ लोग पैसे के लिए इन्वॉल्व हुए हैं।
हाँ।
और बाहरी घुसपैठियों को लेकर के डासना देवी मंदिर पर अधिकारी इस बात की जांच कर ले, मैं चुनौती दे रहा हूं। ज्यादातर टेम्पू में भर के लोकल मुस्लिम कम थे, वहां के नेता थे दस बीस, और कुछ लोग जो, अ, मतलब कट्टरपंथी हैं, जो, अ, वहां दंगा करना चाहते हैं या कहीं समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं या आम आदमी पार्टी के लोग हैं, वही लोग सामने आए हैं। बाकी तो सब टेम्पू भर भर के सारे घुसपैठी आए थे। तो अगर कमिश्नर साहब बहुत अच्छे अधिकारी हैं तो उनको अरेस्ट कर एनएसए लगाएं, जिससे भविष्य में कभी दंगा ही ना हो। हमने किसी का सपोर्ट नहीं किया है। मंदिर पे हमला पूरे सनातन पे हमला है। मेरी माई और महादेव पे अगर कोई हमला करेगा तो उसकी सात पीढ़ियां याद करेंगी, या तो कार्रवाई करें अधिकारी।
नहीं, ठीक बात आप कह रहे हैं कि आपको जोश आया, आपको गुस्सा आया, मंदिर पे हमला हुआ, सरकार तो आपकी है,
नहीं, सरकार हमारी है तभी तो हम कह रहे हैं।
फिर अधिकारी इतना निरंकुश कैसे हो गए आपकी सरकार में?
नहीं, अब, अब, अब निरंकुश हो गया तो बता दिया मैंने मुख्यमंत्री जी से, कल हमारी मीटिंग हुई है, महाराज जी ने बुलाया था तो हमने बताया कि ये स्थिति है।
हाँ।
वहां अधिकारियों ने फीडबैक दिया उल्टा नौकरी बचाने के लिए।
हम्म।
आप एक बात बताइए, क्या शराब राक्षस पीता है या देवता पीता है? जो दारू पी लेगा अधिकारी, पुलिसिंग की बात कर रहा हूं नहीं, मैं मैं किसी की बात कह रहा हूं, पुलिस में अगर आदमी शराब पीता है वो कभी होश में रह सकता है?
नहीं पीता तो हाँ। वायसराय। हम्म।
पुलिस की ड्यूटी ट्वेंटी फोर आवर की होती है। हम ये नहीं कह रहे जो दूसरे सिविल सर्विसेज के लोग हैं और लोग हैं या जो कोई आईएएस हैं, हम उनसे नहीं कह रहे, लेकिन आईपीएस अगर दारू पीता है या सिपाही दारू पीता है, है तो वो दारू पी करके छुट्टी है उसकी, वो कुछ भी करे, हमें नहीं मतलब। ऑन ड्यूटी अगर 24 घंटे की ड्यूटी है, क्या पुलिसिंग करेगा? ऐसे अधिकारियों को निकाल करके बाहर बर्खास्त करना चाहिए कि नहीं?
कर दीजिए।
नहीं, अब हमने कहा है, बताया है सारा।
हम्म।
भाई हम कर देते तो हम कर ही देते, हमारा भी एक दायरा है। हम तो माननीय मुख्यमंत्री जी को कह सकते हैं, UTTAR PRADEsh में माननीय योगी जी के आने के बाद देखिए लॉ एंड ऑर्डर के मामले में पूरी मिसाल है, इंडिया नहीं इंडिया के बाहर भी। माननीय योगी जी ने जिस तरह से डेवलपमेंट जो ऐतिहासिक किया है हर फील्ड में, लोग कहने के लिए कह देते हैं, तीन चार घंटे बिजली आती थी, आज यहाँ बाईस से चौबीस घंटे तो देहात में आ रही है। तमाम शांति है, बेटियां कहीं भी घूम रही हैं। लेकिन जो ये कुछ दिन से दिल्ली में जो सीटें कुछ कम हुई, समाजवादी पार्टी के जो माफिया थे या गुंडे थे, उनका हौसला बढ़ा, जगह जगह दंगे हो रहे हैं शहरों में। तो उनके फन को जहरीले नाग इस कारण से कि उन्हें लगता है कि हमारी सरकार आने वाली है, जिन्होंने मतलब उस सरकार का करेक्टर ही इस तरह का था, तो उन लोगों ने जगह जगह दंगे, मतलब ये यात्रा निकल रही है।
हम्म।
हमने जो महापंचायत वहां हुई, पुलिस के चैलेंज के बाद भी पंचायत हुई वहां, उन्होंने नहीं, उन्होंने कहा कि हम रोकेंगे।
आपने नहीं माना कानून की बात। हम्म।
जब कोई व्यक्ति कॉल वापस ले ली डीएम गाजियाबाद के कहने से, वो कह रहे हैं कि कोई पंचायत नहीं कर सकता, मैं गर्दन कटवा लूंगा। हमने पंचायत करके दिखाई और पंचायत हुई और हमने कहा कि तीनों मांग हमारी थी कि 10 करोड़ जिहादी, बांग्लादेशी और रोहिंग्या भारत से एक एक को बाहर किया जाए। दूसरी मांग थी कि जितने भी सनातन पे हमला किया है मंदिर पे, जितने भी लोग थे सबको एनएसए लगे और फास्ट ट्रैक कोर्ट में इनको मृत्युदंड की सजा हो। तीसरा था कि ऐसा कठोर कानून केंद्र सरकार बनाए, वो सभी धर्म जाति के लिए था। देश वही तरक्की करता है जहां शांति होती है, खुशहाली होती है। तो वहां ये माननीय मोदी जी की लीडरशिप में देश के अंदर दंगे बंद हुए। UTTAR PRADEsh में माननीय योगी जी ने जो दंगे का प्रदेश था उसमें एकदम शांति कर दी। लेकिन जिस तरह से अधिकारियों ने गलत फीडबैक दिया, अब यात्राएं निकल रही हैं, उनके ऊपर पत्थर फेंक रहा है कोई, कोई भी फेंके किसी धर्म का, तो तो मैं वही बता रहा हूं ना, तो उनके ऊपर उनके लिए अलग से कानून बने, ऐसे लोगों का भी फास्ट ट्रैक कोर्ट हो, दो महीने में सजा हो, उसके बाद मृत्युदंड हो।
हाँ, बहराइच में दंगा बवाल चल रहा है इस बात का।
देखिए देश में एक भी दंगा कैसे हो जाएगा।
नहीं, कहते हैं कि कुछ लोग जो है वो बहराइच वाले मामले में बयान आया कि पहले वीडियो देखें कि कहाँ से किसने झंडा उतारा, कौन घर पे चढ़ के गया, ये बातें भी निकल कर सामने आई कल।
अरे भाई आप ये बताइए, अब झंडा उतारा मान लिया, अब जैसे मंदिर पे पथराव किया, तो क्या हम पंचायत जो दासना में जाकर के मुसलमानों के घर में पथराव करते?
हाँ जी। हम्म।
हमने कहा कि भाई बैठ के निर्णय होगा, इस पे तीन मांगे रखी, वो भी सरकार से मांग की, अपने आप तो तलवार लेके कोई किसी घर में नहीं गया, किसी ने झंडा उतारा, उसको पुलिस को सुपर्द करना चाहिए, उस पर मुकदमा दर्ज कराते।
हम्म। हम्म।
आपको किसने अधिकार दिया है कि उतार के गोली मार देंगे और उसके बाद वहां आग लगाना और ये सब?
बात आपकी एकदम सही है, ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है। हाँ, लेकिन ये इस तरह की चीजें हैं कि दंगे की शुरुआत कहाँ से हुई, इसकी जांच होनी चाहिए, अधिकारियों की संलिप्तता, अगर अधिकारी टाइट होते तो दंगा नहीं हो पाता, इस तरह की बातें भी आ रही हैं बहराइच वाले मामले को लेकर।
देखिए, वो बातें तो बहराइच का विषय बहराइच जानता है।
जी।
दासना में अगर मैं नहीं जाता तो ये तो बहराइच तो कुछ भी नहीं है, वहां पूरा गाजियाबाद जल जाता, मेरठ से लेकर के सारे में आग जाती।
जी। हम्म।
अगर मैंने जाकर के वहां जब पुलिस ने लाठीचार्ज किया, महिला पत्रकार को चोट आई, बहुत लोगों के सर फूटे हुए आपने देखा होगा। अगर वहां जाकर के मैं ऊपर सरकार से बात करके उनको भरोसा नहीं दिलवाता कि सरकार में बात हुई है, आपकी बात को सुना जाएगा और माननीय मुख्यमंत्री जी कठोर है इस मामले में, किसी को बख्शा नहीं जाएगा, तो वहां निश्चित तौर पे इतना बड़ा दंगा होता कि वहां जो भीड़ थी वहां पचास हजार की भीड़ थी। बहराइच तो छोटा शहर है, कितने लोग थे, तो उसको मैंने कह करके लोगों से हाथ जोड़ करके माता रानी की कसम दे करके वहां से हटाया।
हाँ, बहुत लोग।
तो उसके लिए मुझे अप्रिशिएट करना चाहिए। अधिकारी क्या बता रहे हैं कि मैं दंगा करा रहा हूं, रिपोर्ट दे रहे हैं कि वो हमारे लोग थे, महाराज के लोग थे। अगर महाराज के लोग हैं, मैंने तो ये भी कहा कि महाराज के लोग हैं, किसी के लोग हैं, उन्हें गिरफ्तार करिए, फुटेज में है, लगाइए एनएसए, उनको हो सजा। भाई देश में ये बवाल कब तक चलेगा? माननीय योगी जी पुख्ता इंतजाम करेंगे, इसमें आप चिंता मत करिए। समाजवादी पार्टी के लोग जगह जगह अब अपनी हार से बौखला करके 2027 में जो मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं वो पूरे होने वाले नहीं है। ये वो लोग हैं जिन्होंने आतंकवादियों को रिहा करने का आदेश दिया। आज़ाद हिंदुस्तान में समाजवादी पार्टी ने वो काम किया है जो भारत में कोई नहीं कर सकता, कुछ भी करते, राष्ट्र से बड़ा कोई नहीं है। आतंकवादियों को रिहा करने का आदेश दुनिया की किसी भी सरकार ने नहीं दिया होगा, भारत की छोड़ दो तो भारत के लोग भूलेंगे नहीं।
अच्छा, एक सवाल ये था कि ये 10 करोड़ जो रोहिंग्या घुसाए हैं, रोहिंग्या मुसलमान, इनको कहाँ भेजेंगे आप लोग? क्या कहाँ से, मतलब ऐसे?
इनको भेजे जहां से आए हैं, बांग्लादेश के हैं, बर्मा के हैं। बर्मा के लोगों ने मार के भगा दिया तो इंडिया में घुस गए।
हाँ।
घुसाए किसने? कांग्रेस ने वोट के लिए।
हम्म।
तो इनका ऑपरेशन चले। जो इंडियन लोग हैं वो दंगा नहीं करते, उनके तो जीन्स में चाहे मुसलमान है, हिंदू है, सिख है, ईसाई है, वो तो सारा उनके संस्कार, उनकी संस्कृति, वो तो हमारे ही तो लोग हैं, वो बाहर के थोड़ी हैं।
हम्म।
अभी आप कांधला की तरफ चले जाओ और सारे मुस्लिम गुजर, हिंदू गुजर हैं। चार पीढ़ी पहले चौधर हमारी एक ही थी गुजरों की, अब मुसलमान आज भी चौपाल एक ही है।
हम्म।
तो वो नहीं करेंगे ये। ये जो बाहर से एक प्लानिंग के तहत जितने भी कट्टरपंथी मुल्क हैं, आईएसआई के इशारे पे कांग्रेस ने केवल वोट के लिए इस देश के अंदर जो नरक करने का काम किया है, समाजवादी पार्टी ने जिस तरह से UTTAR PRADESH में जो नरक बचाया था, उस सबको जनता देख रही है। आने वाला चुनाव, उपचुनाव आपके सामने है, आपको रिजल्ट मिल जाएगा।
छोटे-छोटे जवाब ले लेते हैं क्योंकि टाइम कम है।
जी
एक आपको लगातार ये देखा जा रहा है कि जान से मारने की धमकियां भी मिल रही हैं दुबई से, कहां-कहां से धमकियां आ रही हैं?
देखिए, वो सारा का सारा एटीएस के पास है।
हम्म।
मुझे पाकिस्तान से धमकी रिकॉर्डिंग है, दुबई से है, हिंदुस्तान के कई शहरों से है, और हमला भी दो बार हुआ।
हम्म। क्यों, क्यों कर रहे हैं ऐसा? धमकी किस मामले को लेकर दे रहे हैं?
नहीं, हम बताया ना, सही को सही बोलते हैं।
हम्म।
या तो हम गदर होने दें, गुंडई चलने दें, या जो जिस तरह से डासना वाला मंदिर पर हम गए, इसमें ना जाते, हम घर में बैठे रहते तो सब ठीक था। जो लोग हैं, जो कट्टरपंथी लोग हैं इस देश में, जो लोग बाहर जैसे मान लिया मीडिया के द्वारा रिपोर्ट्स गई और उनको लगता है कि मैं मुस्लिमों के खिलाफ बोल रहा हूँ, अगर मैं सही बात भी कह रहा हूँ तो उस तरह की धमकियाँ हैं। और जो लोकल में है वो सब मालूम ही है कितना वहाँ अपराध है।
सुरक्षा आपकी कहाँ है?
अब सुरक्षा तो अलग बात है, क्योंकि अधिकारियों की लूट को मैं रोक देता हूँ, मैं उस पर जाकर के खुद पकड़ता हूँ।
हम्म।
मैंने एक दरोगा जेल भिजवाया महाराज जी से कह के, रंगे हाथ पकड़वा के।
हम्म।
तो जो अधिकारी हैं उनको तो देखिए गाजियाबाद में और नोएडा में कोई पुलिसिंग करने के लिए नहीं जाता। अच्छे लोग भी जाते हैं, कई बहुत डेड ऑनेस्ट अधिकारी भी गए, लेकिन मैक्सिमम लोगों की सोच होती है कि हम गाजियाबाद नोएडा तो ये माया नगरी है, धन लूटने जाओ, तो वो चाहते हैं कि वो हमारा विरोध ना करें।
हम्म।
उसके कारण अधिकारियों की मजबूरी है ऊपर फीडबैक ऐसा देना कि मैं गलत आदमी हूँ। मैं कह रहा हूँ ना, मेरी जांच कर लो, मेरी जांच कर भी ली लगातार, मेरे खेत तक नपवा दिए गए।
हम्म।
अगर मेरे पे कोई दस पैसे का राजनीति में मैं बात कह रहा हूँ, मैंने प्रण किया था, मैं तो इंजीनियर था, टॉपर रहा हूँ, मैं इन व्यवस्थाओं को देख के लोनी में दिन में बारह बजे लड़की उठा ली, गाय कटती थी, मार नरक था, तो मैं सब कुछ छोड़ छाड़ के अजगर सेना बनाई मैंने। अजगर सेना से मैं लड़ते हुए बत्तीस बार जेल गया हूं मैं लोगों के लिए। कोई ये नहीं कह सकता किसी को पब्लिक के आदमी को चाटा मारा है। इन अधिकारियों से लड़ते हुए, सिस्टम से लड़ते हुए, गाय काटने वालों से लड़ते हुए, और उन सब के कारण अब वो लोग आज की बात थोड़ी है, धमकियां तो बहुत लगातार हैं। अब ये कई बार लगता है अधिकारियों को, या तो मैं उनकी चमचागिरी करूं तो सुरक्षा भी देंगे, मुझे अच्छा भी बताएंगे, उनकी लूट में मैं भी शामिल हो जाऊं तो मैं भी।
सिर्फ इसीलिए क्योंकि आप विरोध करते हैं इसलिए आपकी सुरक्षा आपको नहीं मिल रही है।
देखिए, विरोध करना नहीं है, मैं सही को सही कहता हूं। जो लोग मैं लोगों ने जनता ने बनाया हूं, उन लोगों को मैं न्याय दिलाऊं, उनके लिए डेवलपमेंट के लिए काम करूं। और मेरे क्षेत्र में कभी दंगा नहीं होता है। छह लाख मुस्लिम के बावजूद सीएए पे दुनिया में दंगा हुआ। लोनी से दिल्ली सटी हुई है, मात्र जीरो किलोमीटर है, पता ही नहीं चलता है। वहां आतंकवादी पकड़े गए, कई चीजें हुई पहले, लेकिन मेरे क्षेत्र में एक भी कोई आपस में हिंदू मुस्लिम का दंगा आपने सुना नहीं होगा। हमेशा दंगे होते थे सपा सरकार में, एक भी कोई दंगा नहीं होता है, सब लोग इतने पीसफुली।
सर, विधायकों पे इतने हमले हो रहे हैं, अभी देखिए लखीमपुर में विधायक के साथ घटना हो गई, आप बिना सुरक्षा घूमते हैं, कोई किसी तरह की कोई घटना हो गई कभी तो कौन जिम्मेदार होगा इसके लिए?
अब
अधिकारियों ने सुरक्षा दी नहीं, सरकार आपकी है।
नहीं, अब जो ठीक है उसका, अब उसके लिए तो सुरक्षा पुरक्षा के लिए हम कभी चिंता करते नहीं है।
हम्म।
ईश्वर जब तक साथ है, जब तक किसी की औकात नहीं है कि हमें उंगली कर दे।
हम्म।
जब ईश्वर की नज़र तिरछी होगी तो सब तो बात अलग है।
लेकिन ये बात सही है कि कहीं ना कहीं अधिकारियों को लगता है कि हम उनकी जो लूट है उसमें बाधक हैं, हम गरीब आदमी के साथ कोई जेल फर्जी ना जाए, निर्दोष ना जाए, मतलब जो न्याय होना चाहिए जिसके भाई हमारी ड्यूटी क्या है, फिर हमें लोग क्यों चुनते हैं, हम उनको सुविधाएं, वह शांति।
हम्म। आपके एक विधायक अभी लखीमपुर वाले न्याय के लिए भटक रहे थे, अभी कल सतीश महाना जी से भी उन्होंने मिला मुलाकात की, कई विधायक उनके साथ गए, तो न्याय तो कहीं ना कहीं वो भी मांग रहे थे, उनको थप्पड़ मारा गया, टीवी पे चला, आपने देखा होगा।
देखिए वो बहुत शर्मनाक है, वो बहुत शर्मनाक है।
योगेश वर्मा जी। जी।
उसके लिए कल को कोई सदा मंत्री और मुख्यमंत्री नहीं रहता है, कभी विधानसभा अध्यक्ष सदा नहीं रहने वाला है।
हम्म। हम्म।
उन, उनको ये सोचना चाहिए कि अगर जज हैं, अधिकारी हैं, पत्रकार हैं जो जनता की आवाज़ उठा रहे हैं, या विधायक हैं, ये लोकतंत्र के चारों जो स्तंभ है हमारे, जिनके कारण डेमोक्रेसी चलती है, तो उस कंट्री में अगर उनके ऊपर हमला हुआ तो उनके लिए एनएसए की व्यवस्था हो। ऐसे लोगों पे जिन्होंने हमला आते थप्पड़ मार दिया, वो गोली भी मार सकता था, तो इन पे एनएसए लगना चाहिए।
हम्म।
पार्टी ने निकाल दिया हमारी ने, संगठन ने।
हम्म।
मैं माननीय संगठन मंत्री जी को, प्रदेश अध्यक्ष को बधाई देता हूं कि उन्होंने एकदम बहुत स्पीड के साथ एक्शन लिया। अधिकारियों को भी, सरकार को भी इस पे एनएसए लगना चाहिए और कठोर कार्रवाई हो, जिससे कि नजीर बने। किसी विधायक की बात छोड़िए, किसी भी जनप्रतिनिधि पे कोई हाथ उठाने से सौ, पहले सौ बार सोचे, ये बहुत जरूरी है। मैं केवल ये नहीं कह रहा, मैं पत्रकारों के लिए भी कह रहा हूँ। वो फील्ड में जा रहे हैं, रिपोर्टिंग कर रहे हैं। मैंने बताया ना, एक पत्रकार को लाठी पुलिस ने मारा है तो पुलिस वाले कुछ नहीं, महात्माओं को गाली दे रहा है कुछ नहीं, वही कमिश्नर स्पीकर ऑन पे इतनी मतलब गाली दे रहा है कुछ नहीं। तो इन सब पे भी व्यवस्था माननीय प्रदेश जो विधानसभा अध्यक्ष हैं वो हमारे सुप्रीम है, वो सबके संरक्षक हैं। उस विधानसभा से बड़ा कोई जगह नहीं है, कोई कानून नहीं है।
हम्म।
इसलिए वहाँ अगर गए हैं तो हम भी, आपने बताया कि हम भी माननीय विधानसभा अध्यक्ष जी से कल मुलाकात करेंगे और उनसे कहेंगे कि इस पर बहुत ही कठोर कानून की जरूरत है।
आप एक बात कहते हैं वहाँ के अधिकारियों को लेकर और तमाम चीज़ों को लेकर कि हमारी तीसरी आंख न खुलने पाए, इसका जो है वो ध्यान रखें अधिकारी। ये कौन सी तीसरी आंख आप है कि जो खोल देंगे तो सब भस्म हो जाएंगे?
देखिए, तीसरी आंख, हम महादेव के भक्त हैं, तीसरी आंख है हमारी जनता, वो हमें सूचनाएं देते हैं।
जी। हम्म।
हमने उनको बोल रखा, मैं ट्रेनिंग भी कराता हूँ, आपको शायद जानकारी होगी।
हम्म।
मैं वहाँ इंजीनियर होने के नाते वो जो हिडन कैमरे होते हैं उसके द्वारा स्टिंग ऑपरेशन अधिकारियों को मैं ऑफिसों में हमारे लोग रहते हैं, कोई अधिकारी रिश्वत ले रहा है विधानसभा में, विधानसभा की बात कर रहे हैं, तो हम चप्पे चप्पे पे हमारी तीसरी आंख है। जैसे ही उसकी आंख में कोई आता है तो उस पर हम लड़ते हैं। इतने कमजोर हम है नहीं, हमारी बात दो दिन नहीं सुनेगा, तीसरे दिन सुननी पड़ेगी, क्योंकि जनता हमारे साथ है और उसको इंसाफ मिलता है।
हम्म।
इसलिए लोनी के अंदर जो असली रामराज है वो वहाँ है, ईश्वर कृपा है, वो मेरा कोई औकात नहीं है। वहाँ क्राइम जीरो है। जहाँ जिला गाजियाबाद जैसी मूवी गैंगवार हुई, ढाई सौ से ज़्यादा मर्डर हुए और दिल्ली का बॉर्डर होने के बाद तमाम तरह का अवैध काम होता था। आज माननीय योगी जी की सरकार में ये बात सभी मानते हैं। इसलिए मुझे दूसरी बार दो लाख अट्ठाईस हज़ार वोट मुस्लिम समाज की हैं, मेरे खिलाफ है।
राकेश टिकैत जैसा किसान नेता, सब लोग जितने भी थे सबने जितनी ताकत लग सकती थी लगाया, और तमाम तत्व हैं जो सामने लड़ते हैं वो भी हैं। तो मतलब मेरे 50% से ज़्यादा खिलाफ होने के बाद भी जो लोनी के देवतुल्य नागरिक हैं, सभी भाइयों बहनों ने मुझे चुना, तो मैं उनके लिए कुछ तो करता रहूँगा।
एक आपका बयान आया था कि केशव को बांधने के चक्कर में दुर्योधन निपट गया, इसका क्या मतलब था, इस क्या कहना चाह रहे थे आप?
देखिए, पिछले दिनों ये बात आई भाई कुछ अधिकारी और इस तरह की बातें आई कि केशव जी की सुनते नहीं हैं, ये कुछ मीडिया में चली।
जी। हम्म।
तो हमने कहा केशव तो केशव ही है भाई, आपको ये कोई मैंने तो कोई नई बात थोड़ी कही।
हम्म। हम्म। हम्म।
दुर्योधन ने जब कहा बांधो तो, तो उसके बाद क्या हुआ, महाभारत हुई, वो सारा खानदान निपट गया उसका।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो महाभारत से सबक लेना चाहिए कि नहीं?
हाँ, लेना चाहिए।
इसलिए जो अधिकारी या जो भी कोई इस तरह का अपने आप को ये समझता हो कि मैं केशव को देख, केशव जी UTTAR PRADESH के बहुत बड़े नेता हैं और मैंने देखा है हरियाणा में भी, राजस्थान में, महाराष्ट्र में उनकी बहुत बड़ी फॉलोइंग है।
हाँ। हम्म।
उनकी समाज में नहीं, वो इतना मिलते हैं कार्यकर्ताओं से, कार्यकर्ताओं को लगता है उनसे मिलने के बाद कि हम अपने गार्जियन से मिल लिए, कोई काम होना हो वो फोन भी करते हैं।
जी।
मतलब मैं ये देखता हूँ कि इतना मिलने वाला लीडर कोई एक आध ही होगा। या तो दिल्ली में माननीय राजनाथ सिंह जी को आप देखेंगे तो उनकी कोठी पे प्रतिदिन इतनी भीड़ रहती है और वो सबसे मिलते हैं देश भर के लोगों से। या मैंने यहाँ देखा है और भी कई हमारे नेता हैं, जैसे ब्रजेश जी हैं, पाठक जी और दिनेश शर्मा जी हैं, ऐसे कई नेता हैं।
हम्म।
लेकिन हिंदुस्तान के नेताओं में मिलने के मामले में, काम करने के में और कार्यकर्ताओं में जो लोकप्रियता है, इसलिए जब प्रदेश अध्यक्ष थे तो उनकी लीडरशिप में हमारी सीटें सवा तीन सौ आई थी, अब तक का रिकॉर्ड है। तो हमने इसलिए कहा कि अधिकारी अगर ये इस तरह की हरकत करता है तो वो निपट जाएगा, वो केशव को कोई बांध नहीं पाया।
आपसे अधिकारी वहां पे थर-थर कांपते हैं, ये देखा गया है। कहते हैं कि बड़ी चढ़ाई कर देते हैं आप अधिकारियों पे, क्यों इतना खौफ पैदा करके रखा है वहां के बीच में?
नहीं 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 नहीं, आप अधिकारियों से पता करिए।
हम्म।
अधिकारी ये बोलते हैं, कई अधिकारियों को जब यहाँ से परसेप्शन नहीं होता है तो एक अधिकारी थे, ईमानदार थे और लोगों का काम कर, उनका ये वर्ड थे कि आप तो बिल्कुल संत हैं, आपके बारे में गलत फीड किया जाता है, आपको किसी से कोई मतलब नहीं है, लोगों का काम आराम से करते रहें अधिकारी।
हम्म।
उन्होंने कहा भी, उन्होंने बताया जी बहुत बड़ा माफिया, बहुत ही है, इस तरह की बातें उनके सामने की पुलिस के अधिकारियों ने। तो उन्होंने ये कहा कि आप ये पता करिए, कोई मेरे लिए कोई ला कर दो, क्या मामला है। तो ये उन्हीं अधिकारियों उसने जब कहा जी पुलिस के खिलाफ रहता है, जो क्यों, तो उस उन अधिकारी ने ये कहा, अब वो बड़े अधिकारी हैं प्रदेश में पुलिस के, उन्होंने कहा कि तू मेरा काम कर रहा है, फिर अगर तुम्हारे गलत कार्यों को रोकता है तो मेरा काम कर रहा है, ना उनका किसी जमीन से मतलब, किसी लेने देने से मतलब नहीं, दस पैसे मतलब, तुम खुद कह रहे हो पुलिस के पीछे रहता है, किसी गलत आदमी के पीछे मैं नहीं रहता कभी भी।
हम्म।
इसलिए जो बेईमान है, जो रावण है, और जो सोचता है कि लोकतंत्र में जनता जो है मेरी नौकर है, जबकि लोकतंत्र में जनता जनार्दन है, और जो उनके टैक्स से तनख्वाह खा रहा है वो उल्टा मतलब नौकर अगर मालिक को ये समझे कि मालिक मेरा चपरासी है तो उनका इलाज मैं करता हूँ, इसलिए उनको लगता है कि मैं खराब हूँ।
अभी अभी चुनाव की घोषणा हुई है, उपचुनाव की UTTAR PRADESH में तेरह तारीख को उप, उपचुनाव हैं और बीस को नतीजे आएंगे। क्या तैयारी है? गाजियाबाद में भी चुनाव होना है चूंकि, तो क्या तैयारियां हैं आप लोगों की तरफ से, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से? क्योंकि समाजवादी पार्टी दावा कर रही है कि इस बार दस की दस सीटें हम लोग हराएंगे।
देखिए, समाजवादी पार्टी इस चुनाव में साफ हो जाएगी। करहल को बचा लें तो बहुत बड़ी बात है। जो उन्होंने कहा था ना कि संविधान लेके सर पे घूम रहे थे, आरक्षण खत्म कर देंगे, क्षत्रियों का सम्मेलन, जातिवाद जो प्रदेश में बढ़ाया था, उस कारण से जनता को भ्रमित एक बार किया जा सकता है, बार बार नहीं।
हम्म।
उससे इनकी सीटें लोकसभा में जो आई, अब जनता इस बात का पछतावा कर रही है कि माननीय मोदी जी को हम इतना मतलब वोट इस भ्रम में आकर डाल देंगे, तो आज लोग पछता रहे हैं। और आ, समाजवादी पार्टी ने प्रमोशन में रिजर्वेशन को समाप्त किया। बाबा साहब अंबेडकर के लिए भूमाफिया कहा इसी सरकार ने, दलितों की मसीहा बहन मायावती को मारने का काम किया, आतंकवादियों को रिहा किया, कार सेवकों पर गोली चलाई, बलात्कारियों का समर्थन किया। तो ये सारी चीजें प्रदेश की जनता जानती है। और जब चुनाव आएगा, डेवलपमेंट कुछ किया ही नहीं, खाली जो होता था सबको मालूम है।
हम्म।
आज प्रदेश में चहुमुखी विकास है और UTTAR PRADEsh बहुत तेजी से माननीय योगी जी की लीडरशिप में और केंद्र में माननीय मोदी जी के लीडरशिप में बढ़ रहा है। और देखिए, इंटरनल सिक्योरिटी माननीय अमित शाह जी जैसा गृहमंत्री हो सकता है क्या? प्रदेश देश नहीं जानता। धारा तीन सौ सत्तर को समाप्त करना, लोग कहते थे कश्मीर जल जाएगा, देश जल जाएगा, ए, एक परिंदा ने पर नहीं मारा। Ayodhya जी में भगवान राम का मंदिर बना, तमाम हाईवेज बन रहे हैं, बिजली का, सड़क का, एम्स के कितने गुने बढ़े हैं, एमएसपी पे हम लोग किसानों की खरीदारी कर रहे हैं, गन्ने के पेमेंट्स का कितना बवाल होता था। तो पूरा प्रदेश और देश जानता है। मुझे उम्मीद है कि हम लोग, मैं दस की दस तो नहीं कहूँगा, लेकिन नौ सीट हम निश्चित जीतेंगे।
आ, एक सीट पर उपचुनाव जो है वो अभी घोषित नहीं हुआ है, आ, वो मिल्कीपुर सीट है, वहाँ से अवधेश प्रसाद सांसद हो गए हैं और वहाँ पर अभी कुछ वजह है, तो क्या वहाँ पर तैयारी आप लोगों की पूरी है मिल्कीपुर में?
देखिए, मिल्कीपुर ये सीट के बारे में तो हमारा संगठन जानता है, चुनाव आयोग ने क्या डिसीजन लिया है चुनाव आयोग को इस बारे में मालूम होगा।
नहीं, तैयारियों की बात कर रहे हैं, डिसीजन तो मिल्कीपुर।
नहीं, तैयारी तो देखिए हमारी ट्वेंटी फोर आवर रहती है, कभी चुनाव हो जाए। bjp का जो संगठन है वो एक एक बूथ तक है, पन्ना प्रमुख से लेकर के।
हम्म।
ऐसा संगठन मैं समझता हूँ कि भारत नहीं, लोकतंत्र में कहीं भी नहीं है। दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है और लोग भारतीय जनता पार्टी से जुड़ना चाहते हैं। तो इस,
एक एक आखिरी सवाल और है, आप इतने, ये कहा जाता है कि मुसलमानों के प्रति आप घृणा रखते हैं, आप बड़े कट्टरपंथी हैं, क्या वजह है इसके पीछे, क्या मानते हैं?
देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये लोगों की सोच गलत है।
हम्म।
हमने कहा ना पहले भी इस बात को बार बार रिपीट करना ठीक नहीं है।
जो लोग बदमाश हैं, माफिया हैं, भूमाफिया हैं, मेरे यहाँ मुस्लिम ज़्यादा हैं, उन्होंने वहाँ ज़मीन कब्जा करना, गाय काटना, बूचड़ खाने चलाना, अवैध दुकान मांस की हड्डी मिल, ये सारे जितने कर्म थे, आज वहाँ सारे मतलब सरकार की कृपा से वहाँ सारे के सारे सब लोग रास्ते पे हैं।
हम्म।
तो वहाँ इस तरह की बातें लोग करते हैं, लेकिन जो गरीब आदमी है, आप वहाँ जा कर के हमारा सर्वे करिए, शरीफ और भले आदमी है जिनका ये लोग शोषण करते थे माफिया, उनको हमने ज़रूर ठीक करने का काम किया है। तो जो लोग असुर प्रवृत्ति के होते हैं, और चाहे वो हिंदू समाज में हो मुस्लिम में हो, जो लोग भूमाफिया हैं, बलात्कारी, दुराचारी और गलत धंधे करने वाले, उनके धंधों को चौपट करने का काम किया।
हम्म।
तो वो एक ऐसा ग्रुप होता है जो समाज में बहुत ज़्यादा बोलता है, उसको लोग सुनते हैं, क्योंकि वो माफिया रहा है, उसकी एक पहचान होती है। लेकिन जो गरीब आदमी है वो ये मानता है कि विधायक जी ने जो सही मायने में हमने वोट दिया उस पर काम कर रहे हैं, तो अगर इनकी बात से मैं इनके सबके खिलाफ हूँ और मैं इतना खराब हूँ, तो दूसरी बार इतने विपरीत परिस्थिति में, जबकि आईबी की रिपोर्ट कह रही है मैं चौथे नंबर पर आऊँगा दोनों चुनाव में, दोनों चुनाव में, और इस चक्कर में कई चीज़ें ऐसी हुई हमारे साथ कि वो आपके सामने कहना ठीक नहीं है।
हम्म। <laughs>
और उसके बाद भी अगर मुझे दूसरी बार वहाँ एक रिकॉर्ड मतों से इस बार अठारह हज़ार वोट पहले से ज़्यादा मिली, जिताने का काम किया है, तो मैं लोगों के लिए काम करता हूँ तभी तो। आजकल ये तो है नहीं कि कोई कब्जा कर लेगा बूथ, अब तो सारा ईवीएम के थ्रू जो वोटिंग है उसमें भले ही कोई आरोप लगाए, लेकिन उसमें कुछ हो नहीं सकता।
हम्म। चलिए, शुक्रिया नंदकिशोर जी हमारे साथ मौजूद थे। बहुत ही बेबाक नेता हैं और बहुत ही ज़्यादा वो खुल के बातें करते हैं, फायर ब्रांड नेता भी कहे जाते हैं और उन्होंने एक एक सवाल का बहुत ही खुलकर जवाब दिया और बताया कि उनकी मानसिकता किस तरह से है, वो किस किसके लिए काम करते हैं और किसका विरोध करते हैं। उन्होंने हर एक बात बेबाकी से कही। बहरहाल इस तरह के कार्यक्रम आगे भी देखते रहिए। तब तक के लिए नमस्कार।